जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आषाढ़ माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को कृष्ण पिंगल संकष्टी चतुर्थी का व्रत रखा जाता है। इस दिन व्रत रखकर विघ्नहर्ता श्री गणेश जी की पूजा की जाती है। हर माह में एक sankashti chaturthi का व्रत होता है। उस दिन गणेश जी के साथ साथ चंद्रमा की पूजा का विधान है। चंद्रमा की पूजा किए बिना ये व्रत अधूरा माना जाता है। वैसे भी संकष्टी चतुर्थी के दिन चंद्रोदय काफ़ी देर से होता है, इस वजह से व्रती चंद्रमा के उदय होने की बहुत प्रतीक्षा करते हैं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में यही बताऊंगी कि आषाढ़ माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि का व्रत कब रखा जाएगा और इस दिन गणेश पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। साथ ही आपको बताऊंगी कि इस दिन चंद्रमा निकलने का सही समय क्या है और संकष्टी चतुर्थी की पूजा विधि क्या रहेगी। दोस्तों, संकष्टी चतुर्थी का अर्थ है संकटों का नाश करने वाली चतुर्थी। जो भी सच्चे मन से व्रत रखकर भगवान गणेश की पूजा पूरे विधि विधान से करता है, भगवान गणेश जी उसके संकटों को दूर करते हैं और जीवन में शुभता प्रदान करते हैं। उसको सभी कार्यों में सफलता मिलती है। दोस्तों, गणेश जी विघ्नहर्ता हैं। वे अपने भक्तों को किसी संकट में नहीं छोड़ते हैं। मान्यता है कि आषाढ़ संकष्टी चतुर्थी में भगवान गणेश की पूजा उपासना करने से समस्त सुखों की प्राप्ति होती है। घर में सुख समृद्धि और खुशहाली भी आती है और समस्त कार्यों में सिद्धि भी प्राप्त होती है। तो चलिए जान लेते हैं कि साल 2024 में आषाढ़ कृष्ण पक्ष की संकष्टी चतुर्थी का व्रत कब रखा जाएगा। आपको बता दें कि इस बार आषाढ़ माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि की शुरुआत 24-25 जून की देर रात एक बजकर तेईस मिनट पर होगी और चतुर्थी तिथि की समाप्ति 25 जून की रात ग्यारह बजकर दस मिनट पर हो जाएगी। ऐसे में आषाढ़ माह की संकष्टी चतुर्थी का व्रत 25 जून 2024 दिन मंगलवार को रखा जाएगा और गणेश पूजा का शुभ मुहूर्त सुबह पाँच बजकर तेईस मिनट से लेकर सुबह सात बजकर आठ मिनट तक रहेगा और शाम को पूजा का शुभ मुहूर्त शाम पाँच बजकर छत्तीस मिनट से लेकर रात आठ बजकर छत्तीस मिनट तक रहेगा और इस दिन चंद्रोदय का समय रात दस बजकर सत्ताईस मिनट पर रहेगा। दोस्तों, संकष्टी चतुर्थी के दिन व्रती को प्रातःकाल सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करने के बाद स्वच्छ वस्त्र धारण करने चाहिए। इसके बाद व्रत का संकल्प लें।
अब आप सूर्य भगवान को जल अर्पित करें। इसके बाद घर के मंदिर की साफ सफाई करें। फिर आप एक लकड़ी की चौकी पर लाल या पीले रंग का वस्त्र बिछाकर उस पर गणेश जी की मूर्ति या फोटो स्थापित करें और उनकी विधिवत पूजा अर्चना करें। उन्हें रोली अक्षत अर्पित करें, फूल माला चढ़ाएं, शुद्ध घी का दीपक जलाएं, फल आदि अर्पित करें। साथ ही भगवान गणेश को 21 दूर्वा की गांठ भी अर्पित करें। इतना ही नहीं, गणेश जी को मोतीचूर के लड्डू या मोदक आदि भी अर्पित करें। साथ ही इस दिन गणेश जी के मंत्रों का जाप करें और sankashti chaturthi की व्रत कथा पढ़ें। इसके बाद आरती करें और अंत में पूजा में हुई भूल चूक की क्षमा अवश्य मांगें। और रात को जब चंद्रमा निकले तो चंद्रमा को अर्घ देकर व्रत खोला जाता है। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें। और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।